हलो स्टूडेंट्स कैसे हैं आप आप सबी लोग अच्छे होंगे और आपकी प्रपेशन बहुत अच्छे से चल रही होंगी स्टूडेंट्स जैसा कि आप जानते हैं कि एक्जाम डेट्स एनाउस हो चुकी है तो फिजिक्स में वोट टॉपिक्स हम सबसे पहले कवर कर लेते हैं जिनका यिल्ड जो होता है वो हाइस होता है जहांसे कोश्चन पूछी जाने के चांसे सबसे ज्यादा होते हैं तो जैसा कि आप लोग ने कहा था कि पहले modern physics को कवर कर लीजिए तो मैं आप लोगों के लिए modern physics पहले कवर कर लेता हूँ और देखिए modern physics से ही 70-80% questions आपके हैं तो अगर आप modern physics भी अच्छे से कवर कर लेते हैं तो students you can score pretty good marks तो students चलिए start करते हैं modern physics और modern physics में हमारा पहला lecture जो आज है उसका नाम है dual nature of matter dual nature of matter matter का 1212 तो चलिए students cover करेंगे dual nature of matter तो students देखिए dual nature की कहानी बहुत पहले से चलती आ रही है यह कहानी कि अगर हम शुरुआत करें तो यह होता है लगभग नेटन के टाइम से यह कहानी चलती आ रही है कि light को जिस तरीके से light है आपके पस light को क्या माना जाए light को एक particle की form में माना जाए या students light को हम माने कि ये एक wave है in the similar manner अगर आपके पस कोई matter है तो matter को हम क्या माने matter को हम एक particle माने या फिर matter को wave माने तो इसकी शुरुआत होती है देखिए सबसे पहले जैसे मैंने कहा Newton के टाइम पर Newton ने ये कहा था कि light जो होती है light एक particle की form में travel करती है light एक particle की form में होती है और ये जो particle होता है इनको उन्हें एक special नाम दिया था इस particle को उने ने कहा था Corp Sules, Newton's Corpuscular Theory. इन्होंने कहा था कि जो light होती है, यह particles की form में होती है और इन particles का special name होता है Corp Sules. जो particle होता हैं, यह सीधी रेखा में move करते हैं, इसलिए light जो होती है, वो भी सीधी रेखा में move करती है, light का rectilinear propagation होता है, जब वो move करती है, तो वो सीधी रेखा में move करती है, अब students उसी time पे उनके parallel एक और scientist थे, जिनका नाम था Young, Huygen, अब हॉइगन जो थे, वो यह कह रहे थे कि light जो होती है, वो particle की तरह behaving करती है, light करती है, एक wave की तरह भी, और आप तो जानते हैं कि wave को propagate करने के लिए एक medium की requirement होती है, तो यहाँ पर, Huygen ने यह कहा कि, जो light medium में यहाँ पर, जिस light को हम यह मान रहे हैं कि वो wave की form में है, हमारे space में एक special तरह का medium है, उस medium को उन्होंने नाम दिया ether, students, इस ether का कोई भी लेना देना नहीं है, chemistry वाले ether से, इसको इन्होंने सिर्फ नाम दिया, कि हमारे medium, हमारे space में एक medium होता है, जिसका नाम होता है ether, और क्योंकि light इसमें से pass करती है, ether में से, इसी लिए यह एक wave है, wave की form में light move करती है, अचा students, इनके पास कौन-कौन से evidences थे, जैसे particle nature के लिए तो बहुत सारे evidences थे, अगर मैं कहूँ कि light का एक ही काफी है, जैसे rectilinear propagation of light, light जो होती है, वो सीधी रेखा में travel करती है, then students, आपने पढ़ा होगा reflection of light, आपने पढ़ा होगा reflection of light, यह सारे जो थे, यह particle nature के explain करती है, then students, wave में कौन-कौन सी चीज़े थी, ऐसी जो wave को support करती है, जो आज भी करती है, तो एक आपने पढ़ा होगा interference of light, interference of light, interference of light का मतलब होता है, जब light जो होती है, उसका जो intensity होती है, light की intensity हो घड़ती और बढ़ती है, regular intervals पे, तो उसे आप कहते हैं, interference, कर देना कि वो एक ही particular direction में move करें, then, एक होता है आपको बस diffraction of light, तो ये सारे evidences आपके पास कहां की और इशारा कर रहे थे, ये light का wave nature होता है, तो students, उस time पे, हालांकि हाईगन को इतनी ज़दा तबज्ज़ नहीं दी गई, क्योंकि Newton जो थे हो, बहुत महान scientist थे, तो उनके comparison में हाईगन को इतनी ज़दा evidences इतने ज़दा तबज्ज़ नहीं मिली, और उनका model जो था, वो fail हो गया था, अलांकि बहुत लेटर जाके, 1860 में जाके, ये बात प्रूव होनी लगी, कि जी हाँ, light जो होती है, वो उसका दोनों तरह का nature होता है, particle भी और wave भी, then students, बहुत सारे आपके पास scientist आये, जैसे एक आपके पास थे Max Planck, एक आपके पास थे James Clark Maxwell, तो इन्होंने भी light के उपर काफी सारा काम किया, इन्होंने कहा कि light जो होती है, किसी ने कहा कि particle है, किसी ने कहा कि wave है, जैसे आपके पास से Max Planck, जो important है इसमें, Max Planck, Max Planck ने ये कहा कि light जो होती है, वो electromagnetic wave है, light कहा है students, ये है electromagnetic wave, ये इन्होंने इन्होंने, light जो है, इसमें दोनों तरह के component है, एक इसमें electric field component होता है, और दूसरा, magnetic field component होता है, और दोनों ही component एक दूसरे के perpendicular होते हैं, अगर ये electric field component है, like this, ये electric field component है, तो ये magnetic field component होगा, ये magnetic field component होगा, और दोनों ही एक दूसरे के perpendicular होते हैं, तो light कैसे move करती है light move करती है wave की form में और इस wave से जो energy आती है students वो आती है आपके पास एक small small packets की form में small packets की form में energy आती है इस जो सारे packets होते हैं इनकी energy fix नहीं होती इस packet को light के case में कहते है photo sorry light के case में इसे क्या कहते है इसे कहते है photon students photon जो होता है वो होता एक small packet of energy जो कहां से energy आ रही होती है आपके पास energy आपके पास आ रही होती है electromagnetic radiation की form में कहां से आ रही होती है आ रही होती है different different outer space से अब students इसी चीज़ को आगे पढ़ते हैं सबसे पहले, कि एक photon क्या होता है, photon के बारे में थोड़ी से study करते हैं, लेकिन photon जानने से पहले, आप एक काम करिए, अगर मैं आपको बताऊं कि देखी, यह 1901 में हुआ था, यह सब कुछ, 1901 में यह theory आई थी, Max Planck की theory को थोड़ा सा समझा गया, कि light का nature होता है, किस तरह का nature होता है कि small packets of small packets की form में आती है then students, E is equal to mc square का evolution हुआ, 1905 में जिसको golden year of physics भी कहते हैं E is equal to mc square और students, इसके एकदम अगले साल, एक और आपके पास form आगी थी, E is equal to h new से, जो उन्होंने डिराइव किया था particle के साथ जो wavelength associated होती है तोड़ा ध्यान से सुनने की कोशिश करेगा कि मैं क्या कह रहा हूँ यहाँ पर मैंने कहा, कि किसी particle के साथ जो associated wave होती है अब students आप जानते हैं कि generally particles के साथ behave associated नहीं होती लेकिन 1906 में इस चीज़ को link किया गया था, कि हर एक particle जो है, वो wave भी behave करता है और particle पार्टिकल तो भी behave करेगा ही, in the similar manner light जो होती है वो wave भी behave करती है, वो particle की भी behave करती है, तो इन्होंने यह equation दीती, lambda is equal to h upon mv इसको बोलते है Victor De Bruyce wavelength, तो उन्होंने यह equation निकाली और इसमें यह कहा, light को consider कर लिया उन्होंने इस चीज़ को mix कर दिया किसको, particle nature को wave nature के साथ उन्होंने कहा कि हर एक material particle की wavelength होती है तो यह है theory students, इसमें से एक topic है, जो आपको पढ़ना है अच्छे से, वो है photoelectric effect photoelectric effect, इसके बारे में हमें details study करनी है, सिर्फ आज इसके उपर पूछे जाने वाले various questions कौन-कौन से होता है, क्या यह effect होता है तो अच्छा, सबसे पहले मैं आपको यह बता दू कि पहला lecture जो है आज का, photoelectric effect यह particle nature के उपर है यह explain करेगा particle nature light का यहां हम wave nature इसे मान के नहीं चलते इसे हम मान के चलते है particle nature और next lecture जो मेरा रहेगा वो रहेगा dual nature के उपर जिसमें मैं light को कुछ wave, light को और साथ में electrodes को wave प्रूव करके बताऊँगा और उसके basis में मैं यह कहूँगा कि हर एक matter का दोनों तरह का nature होता है particle nature भी होता है और wave nature भी होता है तो चलिए start करते हैं सबसे पहले हैं students आज आपके पास कि electron emission क्या होता है electron emission electron emission देखे students according to the bohar थ्रूरी, bohar क्या कहते हैं कि अगर यह आपके पास positively charged nucleus है और इसके चारो और आपके पास orbits है orbits तो यह कैसे orbits होते हैं discrete orbits होते हैं मतलब इनके energy जितनी है उतनी fixed रहे है students ना तो इनके energy खुदो खुद बढ़ सकती है और ना ही इनके energy खुदो खुद घड़ सकती है तो मान दीजे यहाँ पर एक electron है और आप जानते हैं कि nucleus और इस electron के बीच में strong electrostatic forces of attraction हैं, columbian attractions तो students अगर मैं मान दीजे बाहर से इस electron को energy देता हूँ in the form of photon photon की form में मैंने इसको energy दे जी तो देखिए इसके पास दो chances होते हैं यह दो चीजे कर सकता हैं यहाँ पर क्या? पहली चीज हो सकता है यह electron excite होके higher energy state में चला जया students जब एक electron lower energy state से higher energy state में चला जाता है तब आप इसे कहते है excitation excitation और students जब इस electron को इतनी ज्यादा energy मिल गई कि यह metal से ही बाहर आ गया तब इसे कहते है emission आई होके पहले आप यहाँ पर excitation और emission के बारे में समझे तो students emission करने के लिए photon का emission करने के लिए आप यह जानते हों कि electron consider एक free electron नहीं है consider एक electron है आपके पास वो nucleus के साथ bound है positive charge nucleus इसके साथ यह bound है तो students अगर आपको इसको energy देनी है ताकि इनके बीच में जो attractions है वो overcome हो जाए तो कितनी minimum energy आप यहाँ पर देंगे minimum energy required to free electron to free electron from columbian attractions from columbian attractions is called work function is called work function क्या कहते है इसे work function कहते है क्या कहा था आपने students कि जितनी यहाँ पर nucleus देखिए nucleus है positively charged nucleus और electron के उपर है negatively charged electron के उपर है negative charge अब students यह जो आप energy apply करते हो यह photon की form में ही apply करते हो so energy apply करते है आप energy of photon कितनी होती अभी मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ प्लीज इसको याद रखिएगा energy of photon तो दीखें students energy of photon equal होती है आपके पास h into new के यहाँ पर new क्या होता है students new होती है frequency frequency अब frequency क्या होती है students मान लीजिए एक particle एक point है आपके पास इस point में से कितनी waves या कितने particles pass कर रहे हैं एक particular time में एक second में या एक minute में आप time को fix रख देंगे उससे आप कहते है frequency amount of particles passing through a particular point in a given time that is called frequency तो students energy of photon equal होती है e is equal to h into new new याने के frequency new किसके इकोल होता है students यह आपको ध्यान रखना है तो यह ध्यान रखना है कि c upon lambda होता है याने की velocity of light velocity of light by lambda याने की wavelength lambda इकोल होती है wavelength के यह आपको ध्यान रखना है तो देखे जो आप energy apply करते हो बाहर से h new की form में यह energy जो होती है आपके पास आप इसे work function कह सकते हो तो work function का formula क्या रहेगा students work function का formula आपके पास रहेगा अगर इसको मैं 5-6 note करता हूँ तो यह equal होगा e is equal to h new के या h new not आप लिख सकते हो यहाँ पर new not कौन सी energy है? new not है minimum energy minimum required frequency कि कितनी minimum frequency required है इस electron को बाहर निकालने के लिए या free करने के लिए minimum required frequency इसका नाम होता है threshold frequency threshold frequency threshold frequency so यह किसके को बाहर आता है? e is equal to h new not यानि कि इसको आप लिख सकते हैं hc upon lambda not students यहाँ से minimum energy, maximum wavelength बहुत सारी conditions बन जाती है जैसे अगर आपको students आप जानते हो कि energy जो है वो directly proportional है frequency के और inversely proportional है wavelength के तो अगर आपको minimum energy निकालने है किसी चीज़ की minimum energy तो वो किसके equal होगी students? minimum energy equal होगी तब जब आपके पास frequency minimum होगी ध्यान रखियेगा frequency क्या होनी चाहिए? minimum और इसका मतलब students उसकth wavelength क्या होगी? wavelength होगी आपके पास maximum wavelength कितनी होगी? maximum wavelength होगी sum up कर दिया है सब कुछ energy photon की maximum तब होगी जब wavelength energy किसी भी photon की minimum तब होगी जब wavelength maximum होगी या frequency minimum होगी ध्यान रखिया गया ये बात students ये जो energy आप लगाते हो ताकि electron surface में से निकल जाए उसे आप क्या कहते हो? उसे आप कहते हो work function अब students ये जो work function होता है इसकी unit क्या होती है unit work function की होती है आपके पास electron volt electron volt क्या होता है students electron volt do you mean by electron volt तो electron volt क्या होता है कि माल लीजे यहाँ पर आपके पास ए positively charged plate है ये negatively charged plate है consider students ये 5 volt है और यहाँ पर 4 volt है तो इनके बीच में जो potential difference setup है potential difference so potential difference है students 1 volt का potential difference कितना है 1 volt का potential difference है इनके बीच में plate और इसके बीच में तो अगर आपने electron यहाँ पर रख दिया है तो ये electron जो होगा students ये कहां की और move करेगा it will move from the higher potential to that of lower potential तो इसका higher potential students ध्यान रखेगा negatively charged particle का higher potential negative की तरफ को जादा होता है तो ये कहां की और move करेगा ये move करेगा positively charged plate की तरफ को यहां की और move करेगा है तो students कितनी kinetic energy gain करेगा है उसे आप कहते हो electron volt so the kinetic energy gained by electron gained by electron after accelerating through after accelerating through a potential of 1 volt through a potential of 1 volt is called उसे क्या कहते है आप is called electron volt energy उसे आप कहते है one electron volt energy द्यान रखिएगा तो दीखे अगर मैं यहां पर कहूँ कि कितनी kinetic energy इसने gain की है तो e is equal to कितना होगा students ये equal होगा h into यह होगा यह है energy हाला कि जब मैं potential का formula यूज करता हूँ तो दीखे potential कितना है students potential है आपके पास according to the formula work done per unit test charge तो कितना work done किया आपने यहां पर work done कही है चाहे energy कही है तो यह होगा potential into q naught potential इनके बीच में था जो potential difference था एक volt का और q naught कौन सा charge था electron का charge था तो यह बंचेगा minus यह 1.6 magnitude की बात करे into 10 ways 2 पा minus 9 दिन खुलो और volt तो देखिए 1 electron volt यहां से equal होता है 1.6 into 10 ways to the power minus 19 joule के इस चीज को भी आप याद रखिएगा देखिए बहुत चोटी unit है अगर मैं use करूँगा 1 mega electron volt तो इसका मतलब होगा कि 1.6 into 10 ways to the power minus 13 joule यह होगा आपके पस 1 mega electron volt this is 1 mega electron volt तो I hope students आपको यह चोटी सी बातने पहले clear है कि 1 electron volt कितना होता है now students अगर हम बात करते हैं कि एक electron को कितने तरीके से निकाला जा सकता है ejection of electrons ejection of electrons कितने तरीके से निकाला जा सकता है एक electron को तो देखिए यहां पर बहुत सारे method होता है जिन में से चार principal methods होते है सबसे पहले आपके पास होता है thermo ionic emission thermo ionic emission thermo ionic emission क्या होता है students कि मान लेजिए आपके पास एक metal plate है और आपने क्या किया students यहाँ पर इसको energy दे दी वहाँ से किसकी फॉर्म में temperature की फॉर्म में आपने heat कर दिया है इस heat के कारण हर एक electron जो इसके अंदर है उनको energy मिलेगी उनके बीच के और nucleus के बीच के bond जो होंगे वो breakdown होंगे और electron जो होगा lower energy state से कहां को चला जाएगा it will move to the higher energy state और उस वज़े से क्या होगा students उस वज़े से electrons बाहर आ जाएगे उसे आप कहते है थर्मोईनिक emission जब आपने emission किया by applying temperature और heat जब आपने temperature increase कर दिया या heat अप्लाई कर दिया first words दूसरा आपके पास होता है field emission तो field emission क्या होता है आपके पास field emission होता है कि इस बार आपने जो energy provide किये वो heat की फॉर्म में नहीं apply किये इस बार आपने apply किये field की फॉर्म में कौन सी field? electric field, magnetic field consider मैंने electric field provide कर दिया students आप जानते है electric field is always from the positive to that of negative charge तो यागी electric field और इसके बीच में आपने metal को रज दिया आनकि बीच में electric field 0 होगी लेकिन इसके कारण इसको इतनी ज़्यादा energy मिल जाएगी कि electrodes जो इसके अंदर होंगे वो सारे के सारे electron they will feel heat energy और उसके कारण की जो electron होंगे वो बाहर आजाएगे तो electron emission will take place यहाँ पर इसे कहते हैं field emission जिसके बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं जो important है वो है आपके पास photoelectric emission photoelectric emission photoelectric emission के आई-strons की मान लीजिए आपके पास एक metal surface है और इस metal के surface पे बहुत सारे free electrons है metal के surface पे आप जानते हैं बहुत सारे free electrons होते हैं एक metal के अंदर लगभग room temperature पे 10 raise to the power 28 electrons होते हैं धान रखेगा एक metal में लगभग free surface पे surface surface पे जो free electrons होते हैं वो लगभग 10 raise to the power 28 होते हैं एक particular time पे तो बाहर से मान लीजिए आपके पास photon आ रहा है तो यह photon जो है light energy provide करने के बाद इस बार energy हम derive कर रहे हैं light energy से तो उन्हें आप कहेंगे photo electrons photo electrons यह जो electrons emit हुए हैं उन्हें आप कहते हैं photo electrons यह है आपके पास photo electric emission और लास्ट आपके पास आता है आपके पास सेकेंडरी emission secondary emission क्या होता है screen इसमें हम क्या करते हैं एक accelerating charged particle लेते हैं कौन सा particle accelerating charged particle और उस charged particle को हम क्या करते है accelerate कर सकते हैं अब दीखे accelerate करते कैसे हैं तो इसके लिए और method होता है एक device होती है उसका नाम होता है cyclotron cyclotron में इसको घुमाते हैं हम electric और magnetic field की help से और यहां से जब electron निकलता है students यहां से मान लीजिए आपके पास alpha particle है cyclotron के अंदर इसके घुमा रहे हैं इस तरीके से घुमा रहे हैं और एक particular side से मैंने यहां पर electron को रख दिया तो क्योंकि इसके उपर बहुत ज़्यादा high charge होगा comparatively तो यह करेगा जब इस electron से टकराएगा तो यह इसको energy सारी transfer कर देगा electron यहां से अपने path से निकल जाएगा और इस तरीके से वो metal surface से बाहर आ जाएगा तो इसे आप कहते है secondary emission हलाकि secondary emission के बारे में हम ज़्यादा पढ़ने नहीं वाले हैं यह इतना important topic आपके point of view से नहीं है अब इसमें next topic आपके पास आता है कि हमें पढ़ना है थोड़ा सा photon के बारे में कि photon होता क्या है ताकि हम एक बार clear understanding के हिसाब से photon को एक बार पढ़ने के बाद हम बाकी चुछे के बारे में भी बात कर सके तो देखें photon क्या होता है आपके पास photon जैसे मैंने पहले ही कह दिए photon होता है एक packet of energy packet of energy packet of energy होता है किसका light का packet of energy होता है सबका नहीं होता है light का packet of energy होता है यह कैसा होता है, photon एक particle होता है, जो light में होता है, light इसी की वज़े से energy gain कर पाती है, यह particle है students, ध्यान दख्येगा, इसे quanta of light भी कहते है, और इस particle की केवल energy है students, इस particle की क्या है सिर्फ energy, इसका mass नहीं है, अच्छा इसका mass क्या होता है students, मास दो तरह की masses होता है, एक आपके पास general term define होती है, mass, एक आपके पास दूसरी term define होती है, rest mass, तो rest mass उन items के लिए define होता है, जो कभी rest पे नहीं आती है, और इसी लिए उनका rest mass जो होता है, वो zero consider किया जाता है, जैसे photon है, photon जो होता है, इसकी speed जो होती हो, बहुत ज़दा high होत ही है, लगभग speed of light के equal 3 into 10 minutes to power 8, meet up a second, तो इसका rest mass होता है students, zero, और इसका mass जो होता है, actual mass, जो कि हम वैसे define नहीं करते हैं, बट इसका actual mass जो होता है, वो क्या करता है, vary करता है, इसका relativistic mass होता है, जिसे हम कहते है, m is equal to m0 divided by under root 1 minus v square by c square, जब भी कोई object, high velocity से move करता है students, उसका mass जो होता है, actual mass, वो उसका mass जो होता है, वो vary करता है, तो किस expression से करता है, यह आपके पास Einstein's relativistic mass formula है, आप जानते हैं, यहाँ पर अगर v change करता रहे, यह velocity change करता रहूं है, तो mass की value change होती रहेगी students, और यहाँ से आप rest mass calculate कर सकते हो, m0 is equal to m into under root 1 minus v square by c square, तो दीखे m0 कितना जाजएगा students, m0 जाजएगा 0 अगर particle velocity of light से move करे, तो इसलिए उसका rest mass कितना consider किया जाता है, यह consider किया जाता है, 0, तो photon है एक packet of energy, जिसका केवल energy है, और इसका जो energy होता है, वो किस expression से आता है, energy of photon equal होती है, h new k, दिखाना कियेगा, e अगर equal है h new k students, मैंने पहले ही क्या दि फिर, hc upon lambda के, तो यहाँ पर आप कह सकते हैं कि energy directly proportional है frequency के, लेकिन universally proportional है wavelength के, अगर instruments दिखें कि दिखें, यहाँ पर h क्या होता है, h होता है आपके पास planks constant, मैंने पहले ही लिखा दिया था, आपनों को याद हो, h होता है planks constant, बाकी चीज़ें आपको clear हो, c आपके पास होती velocity of light, c है velocity of light, new है आपके पास frequency, और lambda है आपके पास wavelength, wavelength किसका, जो भी आपके पास particle होगा, जो भी photon होगा, उसका incoming wavelength, so students, planks constant तो एक constant होता है, जिसकी value होती है, 6.63, into 10 raise to the power, minus 34, joule second, तो यह तो आप directly याद रख सकते हो, और देखें, यहाँ पर अगर मैं यह सारे values को substitute कर देता हूँ, कौन-कौन सी, एक तो देखें, यह है, velocity of light fix होती है, आप जानते हैं, यह equal होती है, 3 into 10 raise to power, 8 है, तो अगर इस expression में यह substitute कर देता हूँ, मैं, E is equal to hc upon lambda में, तो energy कितनी आ जाएगी, देखें, h की value होगी, 6.63, into 10 raise to the power, minus 34, और फिर c, अब c की value कितनी होगी, 3 into 10 raise to the power, 8, by, by lambda, lambda, lambda तो vary vary करेगा, students, आप जानते हैं, lambda की value vary करेगी, energy, अगर आपको minimum energy calculate करनी है, तो आपके पास यह equal होना चाहिए, hc upon lambda maximum, आप जानते हैं, I hope इतना तो आप mathematics जानते हो, यह minimum होगा, जब lambda maximum होगा, तो आपको maximum wavelength पूछ रहे हैं, तो इसका मतलब है, आपको minimum energy calculate करनी है, अगर इस सारी values को मैं substitute कर देता हूँ, students, तो आपके पास answer आता है, आपको directly याद रखना है, 1240 by lambda, students, यह किस में होता है, यह होता है, लेमडा देखिएगा, मिल्ली मेटर में होता है, धिखान रखिएगा, लेमडा जो होगा, वो मिल्ली मेटर में होगा, और energy यह किस में आई है, electron volt में energy आई है आपके पास आपको यह जहाँ रखना है not millimeter, sorry nanometer, इसको ठीक कर लिजगा millimeter नहीं है यह आपको nanometer, मतलब energy जो होनी चीए वो electron volt में तब आएगी जब lambda की value किस में होगी nanometer याने कि 10 raise to the power minus 9 अब यहाँ से आप खुद वो खुद भी convert कर सकते हैं कि अगर आपके पास 10 raise to the power minus 10 है यह आने कि 1 angstrom है, तब energy कितनी आएगी यह आप calculate कर सकते हो students यह होता है photon का energy calculate कर लिया, हमने mass calculate कर लिया, rest mass calculate कर लिया, speed calculate कर लिया अब students बात करते है इसके momentum की तो दीखे, students, momentum कितना होता है इसका momentum तो दीखे, momentum equal होता है momentum को अगर मैं P से लिखू हूँ तो यह equal होता है h upon lambda के यह दियान रखना है आपको h upon lambda के यह students एक और formula है h upon lambda की value मैं यहाँ से substitute कर सकता हूँ आप जानते हैं कि lambda new equal होता है c upon lambda के तो lambda की value यहाँ से calculate कर सकता हूँ c upon new अगर इसको substitute कर दूँ तो c upon new तो यह आपके पास momentum आ जाता है दियान रखेगा यह आपके पास momentum है इसका इस तरीके से आप momentum भी calculate कर सकते हो momentum जो होता है दियान रखेगा momentum जो होता है कभी भी इस बात के उपर depend नहीं करता है कि particle की का mass कितना है mass के उपर depend नहीं करता momentum ultimately momentum depend करता है energy के उपर ध्यान लखेगा momentum depend करता है energy के उपर ध्यान लखेगा और हर एक photon की जो energy होती है यह fixed होती है ध्यान लखेगा energy is fixed इसका मतलब क्या instruments की पार्टिकल की lambda में vary, lambda में vary, अगर same source of light है तो lambda की value vary कर सकती है, लेकिन energy क्या होगी फिर भी, energy रहेगी fixed, definite amount of energy ही आपके पास आएगा, ध्यान दखेगा, अगर energy definite होगी, तो obvious सी बात है कि इसका momentum भी definite होगा, तो इसका मतलगा momentum is also definite, momentum is also fixed, dear definite, whatever you wanna use, जो भी आप कहना चाहते हैं तो यह द्यान रखीगा, next चीज students की जब आपके पास एक photon यहां से आया, और इसने सारी की सारी energy जो है, वो एक electron को transfer कर दी, यह electron है, यह photon है, तो इनके बीच में collision होगा students, इस time पर यह collision हो रहा है, यह collisions जो होते हैं आपस में, वो perfectly elastic होते हैं, collisions are perfectly elastic, अच्छा students, perfectly elastic collisions का मतलब क्या होता है, कि इनकी kinetic energy जो रहती है, हमेशा क्या रहती है, वो रहती है, conserved, याने की constant, constant, in the same manner, momentum जो होता है students, इनका linear momentum, वो भी क्या रहता है, linear momentum भी हमेशा रहता है, conserved या constant, तो ध्यान रखेगा, जब momentum, जब आपके पास दो particles के बीच में, जब आपके पास एक electron, और एक photo, photon के बीच में collision हो रहे है, वो कैसे collisions है, perfectly elastic collisions है, मतलब उनका kinetic energy और linear momentum जो रहेगा, हमेशा ही वो क्या रहेगा, conserved रहेगा, ध्यान रखेगा, photos जो होते हैं, यह ध्यान रखेगा, इनके उपर कोई charge नहीं होता, कैसे होते हैं यह, neutral होते हैं, neutral, इनके उपर कोई charge नहीं होता है, इसी लिए, electric field and magnetic field का, इनके उपर कोई प्रभाव नहीं होता है, दियान रखेगा, they are not deflected, not deflected by electric and magnetic fields, electric और magnetic field का, इनके उपर कोई प्रभाव नहीं होता है, क्योंकि इनके उपर charge नहीं होता है, तो दियान रखेगा, photon के बारे में इतना कुछ आपके लिए काफी है, I hope आप लोगों को यह समझ आ गया होगा, चलिए, students, इसके बाद discuss करते हैं, photoelectric effect, photoelectric effect, अब देखे, students, इसकी एक experimental theory है, experimental theory के basis पे हम चार laws निकालेंगा, और उन laws को हम प्रूफ करेंगे, Albert Einstein के equation से, जिस चीज़ के लिए उनको Nobel Prize मिला है, यही इस topic में है, तो photoelectric effect होता क्या है, students, photoelectric effect होता है आपके पास, एक ऐसा phenomenon जिसमें electrodes जो होते हैं, वो eject होते हैं, the spontaneous emission of ejection of electron, when light of certain frequency strikes the metal surface, देखे, मैं आपके लिए लिए लिक भी देता हूँ चाहे है, यहाँपर, photoelectric effect है क्या, यहाँपर के पास, phenomenon, in which electrons are ejected, from a metal surface, from a metal surface, when light of, देखे, कोई भी light, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि कोई भी light इसके उपर पढ़ेगी वारे electron निकाल देगी, no, when light of, देखे, यहाँपर एक important condition है, certain frequency, कुछ minimum frequency की requirement है यहाँपर, उस frequency के below अगर कोई आपके पास energy है, या उस frequency के below अगर आपके पास incoming photon की frequency है, तब आपके पास photoelectric effect नहीं होगा, when light of certain frequency strikes metal surface, यह strikes metal, तो देखे, minimum frequency की requirement है, यह ध्याद रखिएगा, आप students इसके लिए एक apparatus कैसा था, तो इसके लिए quartz glass tube थी आपके पास, जिसको cathode ray tube भी कहते है, और यहां से एक narrow सी opening रखी गई थी, यहां पर एक metal का plate लगा दिया गया था, इस तरीके से, और इस metal plate में क्या कहा गया था, कि इस तरीके से photons बाहर से आएंगे, इस तरीके से, और strike करेंगे इधा, like this, तो अब्वियस सी बात है, इसको connect कर दिया गया था, एक high voltage से, high voltage से connect कर दिया गया था, यहां पर इसके बीच में लगा दिया गया था, micro emitter, देखे स्वेंट्स, micro emitter इसलिए लगाया गया है, क्योंकि current बहुत ही कम होगा, इसलिए micro emitter, बहुत small current measure करने के लिए, और देखे, यहां से मैं यह कह सकता हूँ, यहां से मैंने apply कर दिया, एक voltmeter, यहां पर मैंने एक voltmeter लगा दिया था, voltmeter हमेंशे ही parallel में लगाया जाता है, यह अप आप लोगों को पता हो, यहां पर एक variable resistance लगा दिया थी, ताकि मैं current को बार-बार vary करता रहूं, या voltage को बार-बार vary करता रहूं, इस सारे चीज़ को एक आप voltage से जोड़ दीजिए, जिसे मैंने यहां पर voltage apply कर लिए है, like this, negative charge, this is positive charge, तो होगा क्या students, देखिए, अगर आपके पास यह anode है, यहां पर यह anode है, और यह के थोड़ है, होगा क्या students आप जानते हैं कि electrodes जो होंगे, वो electrons यहां से, जैसे strike, यह metal surface को strike करेगी light rays, photons, तो electrons यहां पर eject होंगे, और वो electrons जो होंगे, eject होने के बाद कहां जाएंगे, obvious सी बात है, वो splate की और जाना start कर देंगे, जब students splate की और जाना start करेंगे, तो यहां पर moment of electrons होगी, यहां होगी moment of electron, वो moment of electron होता है students, इसको क्या कहते है, moment of electron को ही current कहते है, तो यहाने कि यहाँ पर आपके पास एक current setup हो जाएगा कौन सा current होगा students है यह होगा photo current यह generally देखा गया अब students इसके बारे में थोड़ी सी detailed discussion करते है apparatus तो आपके सामने है तो सबसे पहली चीज़ हम इसमें देखते हैं कि इसमें intensity का क्या effect होगा intensity effect photoelectric effect में intensity का क्या प्रभाव पड़ता है तो देखिए intensity का मतलब क्या होता है पहले आप वो समझ लीजिए intensity का general formula आपके पास होता है energy per unit area per unit time यानि कि अगर आपके पास कोई particular area है यह आपके पास area है दोनों का fixed area है students तो इस particular area में इस particular area में कितनी ray of light आपके पास आ रही है जैसे यह आपके पास ray of light आ रही है माल लीजिए यहां पर आपके पास एक second में 100 photons आ रहे है 100 photons on the other hand students इस point पर आपके पास यहां पर आपके पास आ रहे है 50 photons एक second में तो students मैं क्या कहूंगा कि यहां पर क्योंकि ज़्यादा photons आ रहे हैं तो यह आपके पास intensity जो होगी इसकी वह ज़्यादा होगी more intense ठीक है इसकी intensity अगर मैं इसको I1 कहूं इसको I2 कहूं तो मैं यहां पर कहूंगा कि I1 intensity ज़्यादा है I2 के comparison में क्यों क्योंकि एक second में एक particular area के उपर जितने photons आ रहे हैं A में A case में वो ज़्यादा है compared to that of the B case I hope students पहले आप intensity का मतलब तो समझ गए हो आप students intensity का effect के देखने को मिलता है यहां पर अगर students मैं जो light आपके पास आ रही है जो आप light बाहर से apply कर रहे हो यानिकि photons जो आ रहे हैं अगर मैं इनकी frequency को fixed कर देता हूँ frequency fixed कर दी students frequency is fixed कितनी frequency है यह ध्यान न किएगा बस more than threshold frequency है मैंने आपको threshold frequency समझाई थी कि जितना photoelectric effect करने के लिए जितनी minimum frequency की ज़रूर्ट होती है उससे तो ज्यादा frequency है आपके पास हलां कि vary नहीं कर रहे है consider example के तौर पर जैसे मानली जो photoelectric effect करने के लिए 30 hertz की frequency requirement है तो आपने यहाँ पर उससे ज्यादा ही apply की है 40 लेकिन आप vary नहीं कर रहे हो intensity ध्यान रखेगा students जो आपको intensity का effect पढ़ना है तो frequency को आपने क्या कर दिया है fix कर दिया है ध्यान रखेगा दूसरी चीज़ जो आप voltage apply कर रहे हो बहार से voltage applied और ऐसे भी लिख सकते हो applied voltage जो applied voltage है वो भी क्या है students आपके पास यह भी constant है यह ध्यान रखेगा applied voltage भी क्या है यह constant है तो क्या होता है students जब आप बाहर से apply करते हो तो obvious सी बात है अगर आपने intensity बढ़ा दी यहाँ पर तो इस बार जादा number of particles आपके जादा number of particles बाहर से आएंगे जादा photons बाहर से आएंगे अगर students जादा photons आएंगे तो इस बार जादा electrons निकलेंगे अगर जादा electrons निकलेंगे तो photo electrons जादा होंगे और photo electrons अगर जादा होंगे तो यहाँ current जो होगा photo current जिसे आप कहते हैं वो भी comparatively जादा होगा तो अगर आप students graph बनाओगे किस-किस के बीच में अगर आपको graph बनाने को आता है intensity of light intensity of light और दूसरी साइड है आपके पास current या photo current intensity of light और photo current तो कैसा graph होगा it will always be a straight line passing through origin ध्यान लखियेगा it will always be a straight line passing through origin तो क्या होता है आपके पास intensity का effect कि देखिए जैसे intensity हम बढ़ाते हैं keeping the frequency and applied voltage constant तो जादा photons जब बाहर से आते हैं वो जादा electrons से collisions करते हैं और जादा electrons को निकालने में वहाँ पर सक्षम होते हैं जिसके कारण जादा electrons निकलते हैं जादा electrons के कारण photo current जादा होता है और photo current directly proportional हुआ intensity के इसलिए इनके बीच का जो graph था वो कैसा था straight line passing through origin तो यहाँ से पहला law निकल के आया कि number of photo देखे मैं लिख ही देता हूँ यहाँ पर number of photo electrons number of photo electrons emitted per second number of photo electrons emitted per second is directly proportional to the intensity कितने number of photo electrons एक सेके में निकल रहे हैं वो डिपेंड करता है intensity के उपर मतलब आप आसान भाशा में भी कह सकते हैं कि number of photo electrons is directly proportional to the intensity जितनी ज़्यादा intensity रहेगी उतने ही ज़्यादा electrons निकलने के संभावना जो होगी वो ज़्यादा होगी उतने ही इलेक्ट्रों निकलने के संभावना ज़्यादा होगी ध्यान रहेगी जरूर नहीं है electron निकलने के संभावना ज़्यादा होगी बस that's it तो यह ता पहला effect intensity का then students second आप concept पढ़ते है effect of voltage effect of potential effect of potential तो दीखें students potential का क्या रोल है यहाँ पर माल लीजिए consider कि आप यह कहते हैं कि थोड़ा से इस experiment को देखेगा माल लीजिए आप कहते हैं इस बार आपको क्योंकि फोटो क्योंकि आपको potential पढ़ना है तो ध्यान रखिएगा intensity फिल हाल मैं constant रख रहा हूं इस experiment में intensity as well as frequency जो applied आपके पास बाहर से आपने apply की हुई है photon उस photon की frequency और intensity आपने fix रख की हुई है यह दोनों चीज़े constant है अगर हमें potential के effect को समझना है तो students क्या मतलब वह देखिए यहां पर potential का कि माल लीजिए अगर एक second में hypothetically speaking मैं situation ले रहा हूं यहां पर आपको understand करवाने के लिए थोड़ा ध्यान से देखिए का please अगर consider students यहां पर एक second में electrons यहां पर निकल रहे थे 20 लेकिन माल लीजिए यहां पर एक second में दस ही electron capture हो पा रहे हैं दूसरी side 10 ही electron तो इसका मतलब है students की 10 electron कहीं बीच में पड़े हुए अगर मैं यहां पर voltage increase कर देता हूं students तो voltage increase करने से क्या होगा अब जो बीच वाले electron आपके पास है जो बीच में कहीं electrons फसे हैं वो electron भी अब इस side की और आएंगे क्योंकि यहां पर अब electron को capture करने की capability होगी वो भी बढ़ जाएगी potential बढ़ाने का मतलब क्या है potential बढ़ाने का मतलब है कि अब यह जादा charge को देखिए आप जानते है V is always equal to work done per unit test charge potential बढ़ाने का मतलब यह है कि हर एक test charge के उपर जो आप work done कर रहे हो वो भी जादा है जादा energy apply कर रहे हो आप तो देखिए इससे होगा क्या जादा electrons के उपर जो work done होगा तो वो सारे के सारे electrons जो होगे वो दूसरे anode की तरफ को खीच के आ जाएंगे इससे हुआ क्या student पहले आप जानते हैं कि 10 ही electron आ रहे थे एक second में anode की तरफ को लेकिन अब कितने electron आ रहे हैं अब आप जानते हैं कि अब आ रहे हैं 20 electron पहले देखिए 20 electron इजेक्ट हो रहे थे लेकिन capture जो हो रहे थे students वो 10 ही electron थे अब इसके बाद क्या हुआ students मान लीजिए आपने electrons को बढ़ाने की capacity electron को catch करने की capacity को बढ़ा दिया लेकिन students electron emit तो अभी भी उतने ही हो रहे है न 20 ही electron थे लेकिन इस बार आपने कहा क्या इसकी capacity को बढ़ा दिया 20 electrons तो students बीच में कुछ extra electrons पढ़े होगे consider यहां पर 50 electron है extra बीच में कुछ time के लिए यह 50 electron अब जल्दी से कहां की तरफ को आना start कर देंगे एनोर की तरफ को और इस वज़ा से current जो होगा वो थोड़े time के लिए बढ़ेगा थोड़े time के लिए बढ़ जाएगा current मतलब इस तरीके से increase करेगा और फिर उसके बाद constant हो जाएगा अगस्ट विंड्स आपने ज्यादा intensity वाली light लिए comparative लिए तो ज्यादा intensity वाली light लेंगे तो देखिए फिर से current constant होगा लेकिन थोड़े time के बाद अगर और ज्यादा intensity वाली light आपने लिए तो फिर से current constant होगा लेकिन और time के बाद यहाँ पर मैं यह consider करके चला हूँ कि intensity i3 की i2 और i1 के comparison में जाबा है अगर मैं ज्यादा intensity वाली light को consider कर रहा हूँ तो ज्यादा intensity वाली light आपके पास क्या कर रही है ज्यादा time के लिए electrons को eject कर रही है ज्यादा electrons यहाँ पर होंगे ज्यादा intensity वाली light अगर है तो इसका मतलब है जहाँ पर second 20 electrons आ रहे है दे वहाँ हो सकता है आपके पास 50 electron आ जाए तो बीच में यह 50 electron नहीं होंगे hypothetically speaking 50 से कुछ जादा होंगे कुछ time के लिए जैसे मान लीजिए यहाँ पर cash तो शुरू में 10 ही हो रहे है न निकल 50 रहे हैं लेकिन एन और cash सिर्फ 10 कर पा रहा है तो इसका मतलब है 40 electron है कहाँ इसका मतलब है 40 electron अभी यहाँ पर है बीच में तो अगर आप 5-6 second की भी बात करो तो 5-6 second में यह electron 250-300 के करीब पहुंच जाएंगे उससे होगा क्या students बीच में electron बहुत जादा होंगे जब आप एकदम से potential बढ़ाएंगे तो यहाँ पर इन electron को खीचने की capability बढ़ जाएगी लेकिन वो बढ़ेगी तभी तक जब तक सारे के सारे electron यहाँ पर capture नहीं होते एक बार सारे electron capture हो गए तो यहाँ से फिर से 50 निकलेंगे लेकिन फिर से इसकी catch करने की capability उसक कितनी होगी मान लीजिए आपके पास 30 और 40 होगी या चलिए 50 होगी तो उसक निकल भी 50 रहे होंगे और gain भी 50 ही हो रहे होंगे निकल भी 50 रहे होंगे और फिर से catch 50 ही होंगे इसलिए graph जो होगा है कुछ time के बाद current का graph जो होगा वो constant हो जाएगा I hope आपको समझ आया होगा यहाँ की और आपने potential अपलाई किया है यह potential है और यहाँ की और है आपके पास photo current अच्छा students इसमें एक और important देखने लाइक बात थी इस graph में कि अगर आप इन सभी graphs को यहाँ की और मिलाते हो यानि की इनको रोकने के लिए कितनी potential की अवशक्ता है कितने potential की requirement है तो वो potential सब के लिए सेम था students और इसका नाम था आपके पास stopping potential इस potential का नाम अगर इसको मैं V naught कहूं potential को तो इस V naught को बहुत सारे नाम से जाना जाता है जैसे stopping potential stopping potential या फिर retarding potential retarding potential या फिर इसको बोला जाता है cut off voltage cut off voltage या इसे कहा जाता है back EMF तो इसके बहुत सारे नाम है ध्यान रखेगा student से होता क्या है थोड़ा ध्यान से देख लीजेगा इसके उपर भी numerical आता है stopping potential क्या होता है कि मान लीजे electron जो eject हुआ है चलिए यहाँ पर यह बिना देता हूँ यह जो electron eject हो गया मान लीजे metal से metal के surface से electron eject हो गया अब यह electron आगे की तरफ को जा रहा है मान लीजे इस electron की kinetic energy maximum है kinetic energy क्या है इस electron की maximum students so kinetic energy अगर इसकी maximum है मान लीजे मुझे इसको आगे जाने से रोकना है तो students आप जानते हैं इसे ऐसे तो रोक नहीं पाएंगे क्याकर आगे आपने कुछ इसके लिए obstruction offer कर दी और रुख जाए आपको क्या करना है पड़ेगा students इसको रोकने के लिए कुछ ना कुछ energy लगाने पड़ेगी in opposite direction तो यह जो आप energy अप्लाए करते हो opposite direction में इसको रोकने के लिए वो अप्लाए करते हो potential की form नहीं तो कितना potential अप्लाए करें आप कि यह electron जो maximum kinetic energy से आगे की और travel कर रहा है node की और वो आगे की और ना जाए वो एक जगा पर रुख जाए उसे आप कहते हो stopping potential कितना potential इस electron को लगाना पड़ेगा photo electron को ताकि यह node की और ना जा पाई यह stop हो जाए एक जगा stopping potential retarding potential इसलिए क्योंकि negative में आपने potential अप्लाए किया है तो देखिए आप क्या कहोगे कि stopping potential के लिए kinetic energy अगर मैं मानूँ half mv square कौन सा v maximum v तो वे किसके इकोलोगा students यह इकोलोगा work done की work done किसके इकोलोगा students ही मैं पहले आपको करवा चुका हूँ मैं शुरू में यह आपको समझा दिया था energy जो होती है work done जो होता है वो हमेशा potential की form में होता है यानि कि आप जानते हैं कि देखिए potential is always equal to work done per unit test charge तो यहाँ से work done कितना आएगा यह आएगा potential into test charge अगर आप बात कर रहे हो test charge यहाँ पर electron है तो यह बन जाएगा potential into test charge यानि कि students यहाँ पर V0 क्या है आपके पास V0 आपके पास है stopping potential stopping potential E क्या है आपके पास E है charge on electron देहन रखिएगा E is charge on electron M है आपके पास mass of electron mass of photo electron और V आपके पास है maximum velocity of photo electron V max आपके पास क्या है maximum velocity of photo electrons maximum velocity of photo electrons तो students यह आपके पास kinetic energy के दिए formula है जो आप लोगों को हर हालत में याद होना चाहिए please ध्यान रखिएगा इस formula का यह है effect of potential potential का effect then students next आपके पास है I hope आपको potential का effect समझ आ गया होगा अब देखे students अच्छे यह सब के लिए same क्यों है यह मैं explain नहीं कर पाया भी देखे मैं आपको बता जेता हूँ कि यह सब के लिए same क्यों है क्योंकि students देखे जितने भी electrons यहां से निकल रहे है मालीजी आप intensity भी बढ़ा रहे हो चाहे आप intensity ही बढ़ा रहे हो students लेकिन intensity बढ़ाने से number of photons increase होंगे यानि कि number of electrons जो होंगे emit वो increase होंगे थोड़ा ध्यान से सुनिएगा अगर मैं intensity भी बढ़ा देता हूँ जैसे मैंने I1 से intensity को I2 कर दिया या I2 से I3 कर दिया जब मैं intensity को increase कर रहा हूँ तो number of photons जो यहां पर emit हो रहे हैं वो ज़ादा होंगे number of photons ज़ादा आएंगे बाहर से यानि कि electrons को भी वो ज़ादा निकालेंगे लेकिन students ज़ादा electron निकलने से ये तो नहीं हुआ कि electrons जिस energy से निकले वो ज़ादा निकले हाँ हम यह मानते हैं कि number of electrons ज़ादा निकले हैं क्योंकि photons के intensity बढ़ गई थी लेकिन students सारे के सारे electron जो निकल रहे हैं चाहे higher intensity के चाहे lower intensity के उन सभी का उन सभी की kinetic energy सेम है इसलिए students सभी को रोकने के लिए जो आप voltage apply कर रहे हो वो इसलिए सेम है I hope आप लोगों को एक graph समझ आ गया हो Now students next तरह का graph है आपके पास effect of frequency effect of frequency तो देखिए मैं आपको आपको समझा चुका था कि frequency क्या होती है आपके पास frequency होती है कि एक जगह से एक place से कितनी number of waves एक particular time में पास हो रही है for example यह waves है इस particular place में से इस particular point में से कितनी number of waves पास होंगी एक particular second उसे आप कहते हैं frequency अब students देखिए photon की energy जो होती है यह equal होती है h into new यानि की energy directly proportional है frequency ध्यान रखिएगा energy directly proportional है frequency इसका मतलब क्या होगा students अगर more frequency वाली light होगी more frequency means more energy ज्यादा energy होगी मतलब kinetic energy और energy किसी ब एनर्जी की बात कर लीजिए वो किसके उपर depend करती है वो frequency के उपर depend करती है वो intensity के उपर depend नहीं करती है तो students अगर energy ज्यादा होगी मतलब frequency ज्यादा होगी frequency तभी ज्यादा हो सकती है जब आपके पास energy जो होगी वो ज्यादा होगी photon की अब students देखिए अगर frequency जो है मानली जो frequency threshold frequency से कम है आपने जो apply की frequency या जो photon आपने यहाँ पर apply किया है मान लिजे उसकी frequency जो है वो है threshold frequency से कम है तो होगा क्या students देगे यहाँ पर positively charge nucleus है और इसके चारों और जो है वो electrons है तो अगर इनके बीच में bond है और बाहर से मान लिजे इसको तोड़ने के लिए आपको 700 joule energy की requirement है और बाहर से जो energy आ रही है consider frequency के साथ h को multiply करके hypothetically speaking कि वो 500 joule ही है इसका मतलब क्या है कि frequency less than threshold frequency है इसलिए h new भी less than h new not होगा मतलब work function से कम energy होगी इसकी इसको break करने के लिए electron और nucleus के बीच में जो bond है इसको break करने के लिए consider आपको 700 joule की requirement है लेकिन जो आप apply कर रहे हो वो 500 joule है can you guys say क्या आप ये कह सकते हैं कि यहाँ पर electron बाहर आएगा obviously यहाँ पर electron बाहर नहीं आएगा इसलिए आपको एक minimum frequency की requirement होती है इस minimum frequency के बाद ही photo electric effect जो होता है वो हो पाता है उसके पीछे वो नहीं हो पाता photo electric effect नहीं हो पाता जब frequency जब frequency greater than threshold frequency होगी तो इसका मतलब में जो बाहर से energy apply होगी E जो equal होता है H new के यहाँ पर H new भी greater than H new note होगा यानि की stopping potential या energy जो होगी आपके पास वो किस से ज़्यादा होगी work function से ज़्यादा होगी electron इसको overcome कर पाएगा इस जो forces है इसके बीच में अगर आपको graph बनाना है तो देखे क्या graph बना students यहाँ पर graph बना आपके पास यहाँ से आपको directly proportional बनाना है like this ये है आपके पास frequency और ये है आपके पास stopping potential stopping potential अगर आपने frequency बढ़ाई तो stopping potential जो होगा उसको रोकने के लिए जो energy चाहिए होगी वो भी ज़्यादा होगी अच्छा स्ट्रोन सब रोकने के लिए ज़्यादा energy क्यों चाहिए होगी तो दीखे इस पार frequency अगर बढ़ी है तो इसका मतलब क्या है कि पहले ये electron अगर 10 meter per second की speed से आगे क्यों आ रहा था तो अब इसकी क्योंकि frequency बढ़ी है तो याने कि e is equal to h new याने कि इसकी energy बढ़ी है याने कि energy अगर बढ़ेगी तो kinetic energy भी बढ़ेगी तो consider आभ ये 20 meter per second की speed से आ रहा है इसका मतलब पहले के comparison में ज़ादा velocity से आगे की और आ रहा है याने कि इसकी kinetic energy जो होगी students वो different होगी इसकी kinetic energy यहाँ पर half mv square different है पहले वाले के comparison में mv1 square पहले mv1 थी अब students मान लीजे mv2 है तो इसके लिए जो आपको potential apply करना पड़ेगा वो मान लीजे ev0 है लेकिन इसके लिए potential क्योंकि different apply करना पड़ेगा इसको v1 लिख लीजे याने कि students stopping potential जो है वेरी कर रहा है kinetic energy के साथ और kinetic energy किसके बाद के उपर depend कर रही है frequency के उपर अच्छा students यह आपके पास जो frequency है जीरो से क्यों start नहीं हुआ क्योंकि यह है threshold frequency ऐसा नहीं होगा कि कोई भी light इसके उपर पड़ी और electrons निकलने start हो गए इसके लिए आपको minimum frequency की requirement होगी जिसे आप क्या कहते है threshold frequency कहते है I hope आपको यह समझ आया होगा तो students in experimental laws के basis पे 4 laws there are 4 laws जो यहां से निकल के आए कौन-कौन से laws थे देखिए यह आपके पास पहला law आपके पास यह था पहला law यह था हम निकालते हैं पहला law intensity से तो intensity का law यह था कि कितने number of photo electrons eject होते हैं एक metal से यह depend करता है intensity of the light के उपर frequency के उपर यह depend नहीं करता कि कितने electrons एक particular time पे निकल रहे हैं जब उसकी intensity बढ़ाई जाती है light की तो पहला law यहां से निकल के experimental basis पे यह आया कि number of photon photons number of photo electrons emitted they depend on the intensity of light not on the frequency of light I hope आपको समझ आ गया होगा यह the instruments potential का क्या effect आया potential का effect आपने यह देखा कि अगर आपको किसी particle को रोकना है kinetic energy जो होती है particle की यह लिखा है मैंने सामने यहाँ पर kinetic energy जो होती है particle की यह depend करती है stopping potential के उपर अगर ज़ादा stopping potential होगा तो फिर ज़ादा kinetic energy होगी मतलब ज़ादा kinetic energy वाले electron को रोकने के लिए जो energy आपको बाहर से apply करनी पड़ेगी वो भी ज़्यादा ही होनी चाहिए dense frequency का effect हमने देखा हमने कहा कि there exist minimum certain frequency वहाँ पर एक ऐसी minimum frequency होती है जिसके below कोई भी photo electric effect नहीं होता है उस minimum frequency को आप कहते है threshold frequency और इस frequency से ज़्यादा जब आप light की frequency को रखते हो photons की frequency को रखते हो तो उस वक्त photo electron निकलते है तब आपके पास emission होता है I hope आपको यह समझ आ गया होगा students last topic आपके पास एक और है कि देखें यह जो photo electric effect होता है photo electric effect यह spontaneous emission है और यह instantaneous effect है photo electric effect is instantaneous instantaneous effect मतलब यह कैसा effect है instantaneous effect मतलब रखें इसमें क्या होता है इसमें जो intensity यह ऐसा होता है कि मान लीजिए एक photon ने एक electron को strike किया उसी time पर students यह अगर electron निकलना होगा तो उसी time पर यह electron जो होता है photo electron नो emit हो जाता है emit हो जाता है इसके बीच में ज़्यादा gap नहीं होता इसके बीच में जो time lag होता है वो time is to power minus 8 seconds होता है ऐसा नहीं कि students आज photon जो है वो electron के उपर गिरा और कल आपके पास वहाँ से photo electron जो होगा emit over no, it is an instantaneous process जैसे ही photon ने strike किया electron को वैसे ही electron बाहर आ गया that's it students यह था photo electric effect Albert Einstein की theory नहीं इसको कैसे प्रूव किया मैं आपके लिए next lecture लाता हूं तब तक आप इसे properly study करिए इसके उपर बनने वाले numericals वैसे तो इसमें जादा तर formula जो बन सकते हों मैंने आपके सामने लिखी दिये है उन सब को मैंने underline किया है maximum इसमें 4 या 5 formula अभी तक आप लोगों ने पढ़े होंगे इन formula को properly study कर लीजिए और इसके उपर बनने वाले numericals को आप try करें कि क्या आप वो numericals कर पा रहे हैं या नहीं मिलते हैं next lecture में students तब तक अपना ध्यान न किये धन्यावाब